Welcome to examvivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम एक सीरीज चला रहे हैं जिसमें आपको हिमाचल जीके और करंट अफेयर से अवगत करवाया जाएगा। तो जो जो ये जीके और करंट अफेयर है आपकी प्रत्येक आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है। खासकर अगर हम बात करें LT TET and LT commission, इसके लिए तो ये वरदान साबित होगी क्योंकि अधिकतर प्रश्न यहीं से बनेंगे और जो HP GK और करंट अफेयर की वेटेज भी परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा होती है। इसी के साथ अगर आप hp forest guard और HP police की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ पर भी आपको ये वीडियो महत्वपूर्ण होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हाँ, बता दूं, इससे पहले हमने इसके दो तीन पार्ट्स को डिस्कस करा है। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हो, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हाँ, अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप उनके साथ भी जुड़ सकते हो, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश में विधानसभा के लिए प्रथम चुनाव कब हुए थे? तो जो हिमाचल प्रदेश में विधानसभा के प्रथम चुनाव हुए थे तो ये किए गए थे उन्नीस सौ इक्यावन में। यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाएगा। तो कई बार ये प्रश्न भी बन सकता है कि जो हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन बने थे, तो ये बने थे वाई एस परमार। इसको भी याद रखिएगा आप, यशवंत सिंह परमार। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर बयालीस, इसमें पूछा गया है भारत का अड़तालीसवां मुख्य न्यायाधीश किसे चुना गया है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा भारत का अड़तालीसवां मुख्य न्यायाधीश, तो ये हो जाएंगे विकल्प बी एन वी रमना। ठीक है ना, जो एन वी रमना है ये भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं। तो कई बार ये प्रश्न भी बन सकता है कि जो वर्तमान में भारत का मुख्य न्यायाधीश किस नंबर का है, तो ये होगा अड़तालीसवें नंबर का। और कौन है? एन वी रमना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर तैंतालीस, इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान के किस संविधान संशोधन को लघु संविधान के नाम से जाना जाता है? तो जो लघु संविधान के नाम से जाना जाता है तो ये हो जाएगा बयालीसवां संवैधानिक संशोधन। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। तो हाल ही में दोस्तों एक परीक्षा हुई थी, उसमें पूछा गया था कि जो हमारी संसद है उसके प्रमुख सदस्य कौन-कौन से हैं। ठीक है, इसमें जो आपका सही उत्तर होना था लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, ये तीन हमारी संसद के पिलर या आधार माने जाते हैं। इसको आपको याद रखना है, ये प्रश्न बन सकता है कभी आपसे फिर से। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है चौवालीस, इसमें पूछा गया था वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का पद कौन धारण कर रहा है? तो ये बताना है, तो ये हो जाएंगे विकल्प डी शक्तिकांत दास। तो जो शक्तिकांत दास है ये वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं। ठीक है, मुख्य गवर्नर।
अगला क्वेश्चन है 45, इसमें पूछा गया था पैरालंपिक 2020 किस देश में आयोजित किया गया है? तो ओलंपिक और पैरालंपिक 2020 ये एक ही देश में आयोजित किए गए थे, तो वो कौन सा देश था? तो ये था जापान। यहाँ पर जो सही विकल्प डी हो जाएगा। कई बार ये प्रश्न भी बन सकता है कि उगते हुए सूर्य का देश किसे कहा जाता है? तो ये जापान को ही कहा जाता है। ये प्रश्न भी बन सकता है कि सबसे अधिक भूकंप किस देश में आते हैं? तो ये जापान में ही आते हैं। ये प्रश्न भी बन सकता है कि अमेरिका ने किस देश में दो एटम बम गिराए थे? तो ये गिराए थे जापान के ऊपर ही, हिरोशिमा और नागासाकी पे। इस पे भी आप ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। अगला क्वेश्चन है 46, इसमें पूछा गया है संयुक्त राज्य अमेरिका का छियालीसवां राष्ट्रपति कौन चुना गया है? तो देखिए दोस्तों कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। तो ये हो जाएंगे विकल्प सी जो बाइडन। तो जो जो बाइडन है ये अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति हैं, याद रखिएगा। कई बार ये प्रश्न भी बन सकता है कि जो अमेरिका के पैंतालीसवें राष्ट्रपति कौन थे? तो ये थे डोनाल्ड ट्रंप। इसको भी याद रखना है। इस तरह से भी प्रश्न घुमा फिरा के पूछे जा सकते हैं। आपको परीक्षा की तैयारी बहुत ही स्मार्ट तरीके से करनी है, क्योंकि आजकल पिछले ज़मानों की तरह आसान प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। प्रश्न पूछे जाते हैं, ईजी भी होते हैं, पर थोड़े घुमा फिरा के पूछे जाते हैं वो प्रश्न। तो आपको अपनी स्ट्रैटेजी धीरे धीरे परिवर्तित करनी है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है 47, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? तो देखिए, तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ए, रेणुका झील। तो कई बार ये प्रश्न पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो ये हो जाएगी गोविंद सागर झील। प्राकृतिक झील हो जाएगी रेणुका झील, और जो कृत्रिम तो ये हो जाएगी गोविंद सागर झील, ठीक है। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो ये हो जाएगा विकल्प सी, चंबा में। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, इसमें पूछा गया है रोहतांग दर्रा कुल्लू घाटी को किस घाटी से जोड़ता है? तो जो रोहतांग दर्रा है ये कुल्लू घाटी को जोड़ता है लाहौल और स्पीति घाटी के साथ। यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 50, इसमें पूछा गया है संयुक्त राष्ट्र का महासचिव कौन है? तो जो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव होंगे तो ये हो जाएंगे विकल्प ए एंटोनियो गुटेरेस। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 51, इसमें पूछा गया है भारत में सबसे पुराना टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो जो भारत का सबसे पुराना टाइगर रिजर्व हो जाएगा तो ये हो जाएगा विकल्प डी जिम कॉर्बेट। तो जो जिम कॉर्बेट है यह उत्तराखंड में स्थित है। ये भारत का सबसे पुराना टाइगर रिजर्व या रिजर्व पार्क कह सकते हैं इसको, ठीक है। इसका जो वर्तमान में नाम लिया जाता है तो इसे हेली नेशनल पार्क भी कहा जाता है, इसको भी आपने याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है बावन, इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान के किस हिस्से को संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो ये हो जाएगा अनुच्छेद बत्तीस को, तो इसे भारतीय संविधान की आत्मा भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो जो वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल होंगे तो ये हो जाएंगे राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। ठीक है, इससे पहले जो जो हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल थे तो ये थे बंडारू दत्तात्रेय, और जो बंडारू दत्तात्रेय से पहले थे कलराज मिश्र, इसको भी याद रखना है आपने। अगला क्वेश्चन है, शिमला समझौता पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? तो जो शिमला समझौता हुआ था इस पर हस्ताक्षर किए गए थे उन्नीस सौ बहत्तर में। यहाँ पर सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद के बचपन का क्या नाम था? तो जो स्वामी विवेकानंद है इनके द्वारा इनके द्वारा आपको याद रखना है कौन सा मिशन चलाया गया था, तो इनके द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी। तो इनके जो रामकृष्ण थे ये इनके गुरु थे, ठीक है ना, रामकृष्ण इनके गुरु थे और इनके बचपन का नाम पूछा गया है तो ये हो जाएगा विकल्प डी नरेंद्र नाथ। अगला क्वेश्चन है पैंसठ, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में नलवाड़ी मेला मुख्य रूप से किससे जुड़ा हुआ है? तो जो हिमाचल प्रदेश में याद रखना है नलवाड़ी मेला मनाया जाता है और ये किस जिले से जुड़ा हुआ है? तो ये बिलासपुर से जुड़ा हुआ है। तो जब ये मेला लगता है तो यहाँ पर अधिकतर पशुओं की बिक, बिक्री होती है, खासकर बैलों की बिक्री इस मेले में होती है और ये बिलासपुर में मनाया जाता है, याद रखिएगा इसको भी। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में मूंगफल की शुरुआत के लिए सही कथन का चयन कीजिए। तो जो हिमाचल प्रदेश में मूंगफल के लिए सही कथन हो जाएगा तो ये हो जाएगा इसे कुल्लू में सी एस आई आर और I H B T के द्वारा पैदावार करने के लिए कहा गया है, तो सही विकल्प यहाँ पर सी होगा। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में किसके द्वारा 8 मार्च 2021 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर वीरांगना स्मारिका जारी की गई? तो ये की गई थी राज्यपाल के द्वारा, गवर्नर सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। यहाँ से आपको एक प्रश्न इस प्रकार से बन सकता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 8 मार्च को, ठीक है। अगला प्रश्न है 18, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत दर्रा हिमाचल को तिब्बत से जोड़ता है? तो ये जोड़ता है शिपिकीला। यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाएगा, शिपिकी शिपिकीला दर्रा जो ये हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। आपके लिए एक प्रश्न छोड़ देता हूँ, आपको बताना है कि हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, उसका नाम आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, साथ में ही उसका बताना है ये किस जिले में पड़ती है और उसकी हाइट कितनी है, ठीक है ना। ये प्रश्न आपके लिए छोड़ देता हूँ, आपको इसका उत्तर अवश्य देना है।
अगला क्वेश्चन है, हिमालयन पिलग्रिम्स नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये लिखी गई थी बी एन दत्तार के द्वारा। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, national great Himalayan park Kullu को किस वर्ष यूनेस्को की विश्व सूची के तहत सूचीबद्ध किया गया था? तो ये किया गया था 2014 में, ठीक है ना। यहाँ से एक दूसरा प्रश्न भी बन सकता है कि जो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये कुल्लू में स्थित होगा, इसको भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री ग्राम कौशल योजना कब शुरू की गई थी? तो जो हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री ग्राम कौशल योजना शुरू की गई थी ये की गई थी 6 जनवरी 2020 को। अगला क्वेश्चन है, सीबकथॉर्न के संबंध में गलत कथन का चयन कीजिए। तो यहाँ पर जो सीबकथॉर्न के संबंध में गलत कथन हो जाएगा तो ये हो जाएगा विकल्प बी, यह एक झाड़ी है जो क्रिम्सन रंग की खाने योग्य बेरी पैदा करती है, तो ये गलत हो जाएगी। बाकी जो सही कथन होंगे उन्हें देख लेते हैं। तो यहाँ पर सही कथन हो जाएगा विटामिन और खनिजों का एक समृद्ध स्रोत है यह, तो ये ठीक हो जाएगा। इसके पश्चात है इसे आमतौर पर एचपी में छरमा के रूप में जाना जाता है, तो ये कथन भी सही हो जाएगा। अगला है फल बेरी प्रवृत्ति में अम्लीय होता है, तो ये भी कथन हो यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है जो पीर पंजाल माउंटेन है इनकी रेंजेस की हाइट बताना है कितनी है, तो ये हो जाएगा विकल्प ए 1400 से लेकर 4100 मीटर तक, यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो प्रश्न फिर से रिपीट हुआ है, पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला की औसत ऊंचाई कितनी है? तो ये हो जाएगा यहाँ पर विकल्प ए। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस गुलेर शासक को शाहजहां द्वारा शेर अफगान के रूप में नामित किया गया था? कौन थे गुलेर शासक वो जिन्हें शाहजहां के द्वारा शेर अफगान की उपाधि दी गई थी? तो ये हो जाएंगे विकल्प सी मानसिंह। जो मानसिंह थे ये गुलेर शासक थे और ये शाहजहां के समकालीन थे और शाहजहां ने इन्हें शेर अफगान की उपाधि दी थी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पैरा टेबल टेनिस में पदक जीतने वाले हिमाचल प्रदेश राज्य के पहले खिलाड़ी का नाम बताइए। तो ये हो जाएंगे विकल्प बी पीयूष शर्मा। अगला क्वेश्चन, आपने निषाद कुमार का नाम तो सुना ही होगा, बहुत ही चर्चित व्यक्ति है ये। इनके द्वारा जो हाल ही में पैरा ओलंपिक हुआ था टोक्यो में, वहाँ पर हाई जंप में सिल्वर मेडल जीता था, इसको भी आपको याद रखना है। तो यहाँ से ये प्रश्न भी बन सकता है कि जो निषाद कुमार है किस जिले से संबंधित थे, तो ये है आपके ऊना के जिले से संबंध रखने वाले।
अगला क्वेश्चन है 155, इसमें पूछा गया है हिमाचल की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो जो हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी हो जाएगी तो ये हो जाएगी चेनाब। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है भूरी सिंह म्यूजियम हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये चंबा में स्थित होगा। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ सत्तावन, इसमें पूछा गया है बाबा बालकनाथ मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं, ये हो जाएगा आपके बिलासपुर में, माफ़ करना हमीरपुर में। अगला क्वेश्चन है एक सौ अट्ठावन, छनकछम लोक नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? तो ये किया जाता है लाहौल स्पीति में। इसके पश्चात आपको याद रखना है कि जो कई बार आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो छनकछम ये क्या है, तो जो छनकछम है यह हिमाचल प्रदेश का एक लोक नृत्य है और कहाँ पर प्रस्तुत किया जाता है? लाहौल स्पीति में, ठीक है ना। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।